Hello my dear learners, welcome to IAS Sure Shot. मेरा नाम है Mayuri Bhagwani और आज की डेट है second of February, second February 2023 के the Hindu newspaper को एनालाइज कर रहे हैं आज के इस the Hindu newspaper analysis में। आप लोग सोच रहे होंगे ये नया तरीका क्यों, इस नए तरीके के पीछे भी एक कारण है, बताऊंगी, लेकिन जरा डेट देखो आज की, सेकेंड February. सेकेंड February को देखते ही अगर आप एक सच्चे यूपीएससी एस्पिरेंट हो तो आपको कुछ याद आना चाहिए। सेकेंड February को एक बहुत इंपॉर्टेंट ट्रीटी कह सकते हो साइन हुई थी, एक बहुत इंपॉर्टेंट कन्वेंशन साइन हुआ था। तो ये सेकेंड February से रिलेटेड कुछ है जो हम एनवायरनमेंट में पढ़ते हैं, वो क्या है, किससे ची-, किस चीज से संबंधित है, वो जो एग्रीमेंट सेकेंड February से माना जाता है शुरू हुआ था, वो किस चीज़ से संबंधित है, आप मुझे बताना comment सेक्शन में। अगर बता पाते हो तो बहुत बढ़िया बात होगी और अगर नहीं बता पाते हो तो कल मैं बता दूंगी। ओके, तो सेकेंड February को एक एग्रीमेंट साइन हुआ था रिगार्डिंग एनवायरनमेंट, और ये एग्रीमेंट कहाँ साइन हुआ था ये भी बता देती हूँ, ईरान में साइन हुआ था, लगभग नाइनटीन सेवेंटीज की बात है, ठीक है। तो ये मुझे ज़रूर बताना कि कहाँ पे और कौन सा एग्रीमेंट साइन हुआ था, किससे रिलेटेड है। ओके, बढ़ते हैं आगे। और आज हमने इस तरह का the Hindu newspaper इसीलिए रखा है क्योंकि आज जो है हम budget की कुछ चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं। वैसे तो कल budget आया एक February को और हमने budget के लिए अलग से एक लाइव सेशन लिया था, लेकिन मैं चाहती हूँ कि एक बार फटाफट से आपका रिविजन भी हो जाए budget को लेकर, इसीलिए आज मैंने पूरा न्यूज़पेपर ही उठा के रख दिया हमारे इस न्यूज़पेपर analysis में। तो देखो, सबसे पहले तो वैसे मैं सारी चीज़ें बहुत डिटेल में डिस्कस नहीं करूंगी, मैं सिर्फ आपको एक ऊपर ऊपर से आइडिया दूंगी कि budget में हमने क्या-क्या पढ़ा था कल। ओके, तो देखो जो budget आया, वैसे तो ये लास्ट फुल फ्लेजेड budget है हमारी ये वाली गवर्नमेंट का। अगर दो हज़ार चौबीस के इलेक्शंस के बाद फिर से ही गवर्नमेंट आती तो फिर तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन अगले साल जो है वो इंटरिम budget आएगा। अभी वाला जो budget था वो लास्ट फुल फ्लेज budget था इस गवर्नमेंट का। ओके, बढ़ते हैं आगे और देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें, चीज़ों के बारे में बात हुई। अगर आम आदमी के पर्सपेक्टिव से देखें तो मोबाइल फ़ोन हो गए, टीवी हो गए, बाईसाइकिल, ऑटोमोबाइल, ये थोड़े, अ, सस्ते हो जाएंगे। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स स्पेशली सस्ती हो जाएंगी, हमने कल भी देखा था। इसके लिए फेम स्कीम के लिए बहुत अलग से पैसा एलोकेट किया गया है। ग्रीन एनर्जी के लिए काफ़ी पैसा एलोकेट किया गया है। इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि एयरपोर्ट, हेलीकॉप्टर, वाटर ड्रोन्स के लिए भी बहुत पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर में भी डाला गया है। सोशल सेक्टर में जैसे जल जीवन मिशन में बहुत पैसा अच्छे से डाला गया है। अच्छा देखो, ये सारी चीज़ें देख के आपको ये समझ में आना चाहिए कि सेंसेक्स होता है ना, सेंसेक्स निफ्टी वगैरह जो है वो इस हिसाब से ही उठेंगे। बेसिकली हमारे देश के budget पे, हमारे देश की पॉलिसीज पे, गवर्नमेंट जो पॉलिसीज बनाती है उस पर डिपेंड करता है हमारा मार्केट, ठीक है। हालांकि हमारी गवर्नमेंट जो है मार्केट को सीधे तो रेगुलेट नहीं करती, लेकिन मार्केट को इन्फ्लुएंस जरूर करती है। तो आप देखोगे आज की डेट में जो भी ये वाले सारे सेक्टर्स हैं उनके शेयर प्राइसेस बढ़ गए होंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे गवर्नमेंट इन्वेस्ट करने वाली है, ये सबको समझ में आ गया, तो सभी लोगों ने इन्हीं चीजों में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया। इसके अलावा देखो, प्रधानमंत्री आवास योजना जो है इसमें राइज करने वाली गवर्नमेंट अपना एलोकेशन सात लाख तक अगर आपकी इनकम है तो आपको कोई भी इनकम टैक्स पे नहीं करना है। इसके बाद देखो मोबाइल टेक, मोबाइल फ़ोन और टीवीज के बारे में तो बता ही चुकी हूँ कि ये बहुत चीप होने वाले हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा ये कहा गया कि पैन, जो हमारा पैन कार्ड है ना, उसको as a common identifier use किया जाएगा डिजिटल सिस्टम्स के लिए। तो पैन कार्ड आपके लिए ज़रूरी हो जाता है, स्पेशली इस बार के प्रीलिम्स के लिए। पैन कार्ड के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। तो देखो पैन कार्ड जो है इसका फुल फॉर्म क्या है, परमानेंट अकाउंट नंबर। ये परमानेंट अकाउंट नंबर को यूज किया जाएगा जितने भी डिजिटल सिस्टम्स हैं गवर्नमेंट एजेंसीज में उनके आइडेंटिफायर के तौर पे। जैसे अभी तक क्या होता था, आधार कार्ड हमारा आइडेंटिटी कार्ड बना हुआ था, लेकिन अब वही चीज जो है वो पैन कार्ड होने वाली है, specially in the digital systems of the government agencies. अगर पैन कार्ड की बात करें तो ये एक अल्फा न्यूमरिक नंबर होता है। पैन बेसिकली एक अल्फा न्यूमरिक नंबर होता है, दस डिजिट का ये अल्फा न्यूमरिक नंबर होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अगर नहीं समझ में आ रहा तो अपना जाके पैन कार्ड देखो। दस नंबर का, दस नंबर भी नहीं, दस डिजिट का होता है ये अल्फा न्यूमरिक नंबर होता है, ओके, पैन नंबर। और इसमें ही एमएसएमई सेक्टर्स के लिए बेसिकली रखा गया है कि एमएसएमई सेक्टर्स को कुछ भी काम में, ऑपरेशन में कोई तकलीफ ना आए तो उनके लिए मेजरली ये डिजिटल आइडेंटिटी कार्ड एक तरह से पैन कार्ड को बनाया गया है। और इन्हीं के लिए विवाद से विश्वास स्कीम लाई गई, जिसके हमने बारे में कल भी डिस्कस किया था कि जो स्ट्रिंजेंट कंप्लाइंसेज हैं उनको खत्म करने की कोशिश की गई है, रिड्यूस करने की कोशिश की गई है। इसके अलावा जो गिफ्ट सिटी है, इस गिफ्ट सिटी के लिए कई सारी अमेंडमेंट्स प्रपोज किए गए हैं। इस गिफ्ट सिटी में भी जो कंप्लाइंसेज हैं उनको कम किया जाएगा, जो पावर्स हैं उनको डेलीगेट किया जाएगा, एस ई जेड एक्ट से रिलेटेड जो पावर्स हैं और जो भी ये सारी पावर्स हैं उनको डेलीगेट किया जाएगा। बार बार डुअल रेगुलेशन ना हो, कई सारे कंप्लाइंसेज, जैसे आप देखो सेंटर के अलग यहाँ पे लॉज लगते हैं, स्टेट के अलग लॉज लगते हैं, ये सारी चीज़ होती है ना, तो बहुत सारे रेगुलेशन में स्टार्टअप्स फंस जाते हैं और उतना अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाते इफिशिएंटली। तो ये डुअल रेगुलेशन को खत्म करने की कोशिश की गई है। और ये कहा है कि भाई आपको अप्रूवल्स के लिए या फिर जो भी क्लियरेंसेज हैं उनके लिए आपको अलग-अलग लोगों के पास जाने की जरूरत नहीं है। जैसे कोई भी रजिस्ट्रेशन कराना है तो ऐसा नहीं कि जीएसटीएन के पास अलग से गए, आरबीआई के पास अलग से गए, सेबी के पास अलग से गए, आप सिंगल विंडो क्लियरेंस आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये मेजरली बात की गई, स्टार्टअप्स को बूस्ट करने की कोशिश की गई। इसके अलावा टूरिज्म को बूस्ट करने की बहुत कोशिश की गई है। टूरिज्म के लिए यहाँ पे हर स्टेट में यूनिटी मॉल्स बनाए जाएंगे। ये यूनिटी मॉल्स जो होंगे हर स्टेट के कैपिटल में बनाए जाएंगे। और इन यूनिटी मॉल्स में क्या होगा, इन यूनिटी मॉल्स में एक तरह का एग्जीबिशन लगेगा। इस एग्जीबिशन या एक इस तरह के म्यूजियम टाइप ऑफ सिस्टम में क्या होगा कि उस स्टेट के जितने भी फेमस प्रोडक्ट्स हैं उस स्टेट के नाम से, या उस स्टेट में जितने भी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन वाले प्रोडक्ट्स हैं जो जिनकी खासियत ही उस जगह से है, जिनकी खासियत ही उसके ओरिजिन प्लेस से है, उन सभी को शोकेस किया जाएगा इन एग्जीबिशन में, सो that बाकी जनता को, बाकी लोगों को पता चले कि अच्छा उनके स्टेट से ये ये सारी चीजें फेमस है। ओके, तो ये बेसिकली होने वाला यूनिटी मॉल वाला काम। और दूसरी एक वाइब्रेंट विलेजेस स्कीम आई है। ये वाइब्रेंट विलेजेस स्कीम क्या है कि जितने भी बॉर्डर विलेजेस है ना हमारे देश के, जितने भी बॉर्डर विलेजेस, उनमें टूरिज्म को, टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का काम किया जाएगा। देन देखो बढ़े आगे तो केवाईसी प्रोसेस की बात की गई है कि पहले क्या होता था, सभी के लिए एक जैसी केवाईसी प्रोसेस, इतने लंबे लंबे फॉर्म्स भरो, इसको सिंप्लीफाई कर दिया गया है। जिसकी जितनी रिस्क टेकिंग एबिलिटी है, जितना जिस, जिसका रिस्क बेस है, उस बेसिस पे उसके लिए अलग तरीके का केवाईसी फॉर्म होगा, केवाईसी सिस्टम होगा। सबको एक जैसा केवाईसी फॉर्म भर के देने की जरूरत नहीं है। दूसरा, डीजी लॉकर जो है वो एक इंपॉर्टेंट एंटिटी हो गया, क्योंकि आज के बाद जितने भी डिटेल्स रहेंगी गवर्नमेंट प्लेटफॉर्म्स पर वो डिजी लॉकर के अंतर्गत वन स्टॉप शॉप के जैसे रहेंगे। ओके, सोशल सिक्योरिटीज में कट देखा गया है, यानी कि जो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर है उसको जितना एलोकेशन हुआ वो कम हुआ है पिछली बार से, और इसीलिए ट्रेड यूनियंस खुश नहीं है, क्योंकि जो लेबर है स्पेशली जो इनफॉर्मल सेक्टर में या फॉर्मल सेक्टर में, उनका जो सोशल सिक्योरिटी वाला पार्ट था उसमें कमी देखी गई है, तो उससे ट्रेड यूनियंस नाराज है। ओके, इसके अलावा डिफेंस budget जो है वो राइज हुआ है तेरह परसेंट। इनफैक्ट हमने कल के सेशन में देखा भी था। अच्छा, जिन्होंने कल का सेशन नहीं किया है ना अटेंड, प्लीज जाके करना, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुझसे कुछ लोगों ने क्वेश्चन पूछा कि मैम हम ट्वेंटी फोर वाला अटेम्प्ट देने वाले हैं, ट्वेंटी फाइव वाला अटेम्प्ट देने वाले हैं, फिर भी I will suggest कि एक घंटे को, एक घंटे का लेक्चर देख के अगर आपको पूरे देश की इकोनॉमी का ट्रेंड समझ आ रहा है तो क्या बुरा है, ठीक है। तो जाके देखो, budget और economic survey दोनों के लेक्चर्स हमारे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल हैं, एक एक घंटे के लेक्चर्स हैं और उसमें सब कुछ कवर्ड है, तो उसको प्लीज जाके देखो, आपको सच में बहुत मिलेगी, चाहे आप ट्वेंटी थ्री का अटेम्प्ट दे रहे हो, ट्वेंटी फोर का अटेम्प्ट दे रहे हो या ट्वेंटी फाइव का अटेम्प्ट दे रहे हो। स्पेशली ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर वालों के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके, अच्छा, डिफेंस budget जो है वो राइज हुआ है, हमने कल भी देखा था कि किस कौन सी मिनिस्ट्री को कितना फंड एलोकेट हुआ है, और हमने देखा सबसे ज़्यादा फंड जो है वो डिफेंस मिनिस्ट्री को एलोकेट हुआ है, क्योंकि हम अपनी जो इंडिपेंडेंस है, हम अपनी जो मेक इन इंडिया वाली चीज़ें हैं उनको सपोर्ट करना चाह रहे हैं। दूसरी चीज़, रूरल स्पेंडिंग कम हुई है, ठीक है। जैसे आप देखोगे मनरेगा में जो स्पेंडिंग है काफ़ी कम हो गई है। ये देखो दो हज़ार इक्कीस में जो स्पेंडिंग हमने सबसे ज़्यादा बढ़ाई थी, अब वो आज की डेट में वन पॉइंट थ्री परसेंट पे आके रुक गई है इन द कमिंग ईयर, ठीक है। इस बार टू पॉइंट वन परसेंट ही यहाँ पे अलोकेशन हुआ। इसके अलावा रूरल डेवलपमेंट में भी अलोकेशन कम हुआ है, आप ग्राफ के थ्रू समझ पा रहे होगे I hope. Okay, higher education में भी कम एलोकेशन हुआ है, और हमारा जो स्कूल एजुकेशन है उसमें भी देखो कम एलोकेशन हुआ है, तो काफ़ी कम एलोकेशन हुआ है रूरल डेवलपमेंट में। अब देखो इसका एक कारण ये भी हो सकता है, ये माना जा रहा है, ये इंटरप्रेट किया जा रहा है क्योंकि अगले साल है इलेक्शन, ट्वेंटी फोर में इलेक्शन है, तो सरकार पैसा बचा के रखना चाहती है और इलेक्शन के टाइम यूज करना चाहती है सो दैट वोट बैंक में मदद मिले। ये कहा जा रहा है, we are not allegating this on anybody, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है, ठीक है। तो this is not my opinion, ये ऐसी चीजें कही जा रही है, एलिगेशन लगाए जा रहे हैं, बट अल्टीमेटली रूरल डेवलपमेंट में अभी इस बार के लिए तो कोई भी budget नहीं ज्यादा डाला गया है। इसके अलावा डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस जो है उसमें भी जो budget एलोकेशन है आठ परसेंट तक कम कर दी गई है। साथ में नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी बनाने की बात कही है हमारी फाइनेंस मिनिस्टर मैम ने। आप लोगों को मैंने कल भी बताया था कि एसर की रिपोर्ट आई है और उसमें कहा गया कि भाई बच्चे जो है मैथ्स वगैरह तो फिर भी कर ले रहे हैं, लेकिन उनको पढ़ने में, रीडिंग में बहुत दिक्कत आ रही है, तो इसीलिए नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी लाई गई है। साथ में मनरेगा की बात अभी हम कर रहे थे, रूरल डेवलपमेंट में सरकार ने कम पैसा एलोकेट किया है, तो मनरेगा में जो फंड है तैंतीस परसेंट से कट कर दिए गए हैं, जो कि बहुत बड़ा नंबर होता है, ठीक है। तो थर्टी थ्री परसेंट से कट कर दिए गए हैं, ये बहुत बड़ी चीज़ है क्योंकि MNREGA is one of the most successful scheme of India, okay, और उसमें ही थर्टी थ्री परसेंट कट कर देना, और स्पेशली मनरेगा में और भी कई सारे चेंजेस लाए जा रहे हैं जिससे जनता जो है, स्पेशली रूरल जनता बिल्कुल खुश नहीं है, ओके। अच्छा, इसके अलावा आप देखोगे स्क्यूइंग टूवर्ड्स रिच देखने को मिला है। वो कंपनीज जो काफी लंबा चौड़ा प्रॉफिट कमा रही हैं, पाँच सौ करोड़ के ऊपर प्रॉफिट कमा रही है, उनका इफेक्टिव टैक्स रेट जो है वो कम हो गया है, ठीक है। इफेक्टिव टैक्स रेट कम हो गया है, मतलब अब उनको अल्टीमेटली पिछली बार से कम रेट पे कम टैक्स देना पड़ेगा, ओके। अच्छा, इसके साथ में आप देखोगे मिनिस्ट्री ऑफ आयुष को भी यहाँ पे अच्छा एलोकेशन मिला है, आयुर्वेदा इंस्टीट्यूट्स को यहाँ पे अच्छा एलोकेशन मिला है। साथ में ये कहा गया है कि भाई मैनुअल स्केवेंजिंग हम पूरी तरह से बंद करेंगे, हम इसके लिए मैकेनाइज्ड सीवियर क्लीनिंग के लिए हंड्रेड परसेंट स्विच करने वाले हैं, हमको जितना ना एलोकेशन करना पड़ेगा करेंगे। मैनुअल स्केवेंजिंग अब हमारे देश में नहीं होगी। इसी के लिए बीच में गवर्नमेंट एक स्कीम भी लाई थी जिसका नाम था Namaste scheme, national action plan for mechanised sanitation ecosystem, ये स्कीम भी लाई थी। तो इसमें ही हंड्रेड करोड़ रुपीस का बजट एलोकेशन किया गया है। ये नमस्ते स्कीम जो थी इसके साथ में ये एक स्कीम लाई थी, स्कीम लाई गई थी self employment scheme for rehabilitation of manual scavengers, तो इन दोनों के लिए काफी अच्छा एलोकेशन किया गया है। ग्रीन एनर्जी के लिए भी काफी अच्छा एलोकेशन किया है। मैंने कल बहुत डिटेल में बताया था कि हाइड्रोजन प्लान है, फंड्स वगैरह बनाए जा रहे हैं ग्रीन एनर्जी के लिए, ठीक है, ग्रीन क्रेडिट लाइन बनाई जा रही है, बहुत सारी चीजें हो रही हैं, तो आप एक बार उसको चेकआउट कर लेना। ये सिर्फ एक रिविजन पर्पस के लिए मैं आपको दिखा रही हूँ। साइंस एंड टेक में एलोकेशन बढ़ा है, ठीक है, साइंस एंड टेक में एलोकेशन बढ़ा है, लेकिन आप देखोगे स्पेस सेक्टर में एलोकेशन कम हुआ है, ऑलराइट। अच्छा, इसके अलावा रेलवेज में, रेलवेज को जो आउटले है वो two point five four lakh crore का हुआ है, इसमें काफी आउटले जो है वो वंदे भारत ट्रेन के लिए किया गया है। साथ में फाइव जी लैब्स जो है उसके लिए बहुत बड़ा एलोकेशन हुआ है। ये बोला जा रहा है कि हंड्रेड फाइव जी लैब्स ओपन की जाएंगी, स्पेशली जो थ्री मेजर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन होंगे वहां पे ये five G labs, artificial intelligence labs खोली जाएंगी। फाइव जी लैब्स जो ये खोली जाएंगी हंड्रेड से ज़्यादा, वहां पे बेसिकली ऐप्स ओपन की जाएंगी, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया जाएगा हमारे देश के लिए। इसके साथ में कई सारे एयरपोर्ट्स और हेलीपोर्ट्स बनाने की कोशिश रहेगी। व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी लेकर आई हमारी सरकार ग्रीन इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा देने के लिए। जल जीवन मिशन में फंड्स का फ्लो ज्यादा होगा। विमेन विमेन के लिए एक स्कीम आई है महा महिला सम्मान सेविंग सर्टिफिकेट। इसमें क्या होगा, दो साल के लिए, टू इयर्स के लिए विमेन जो है दो लाख रुपए तक का डिपॉजिट कर सकती है। इस पर एक फिक्स्ड रेट है सेवन पॉइंट फाइव परसेंट का वो मिलेगा। तो वन टाइम सेविंग स्कीम लाई गई है फॉर द विमेन। इसके साथ हेल्थ आउटले की बात करें तो हेल्थ में अभी भी एलोकेशन कम ही है, कोई बहुत ज़्यादा हुआ नहीं है। आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर अभी भी हमारे देश का, इंडिया का फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है, यानी कि फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जो हेल्थ एक्सपेंडिचर है वो लोगों को खुद के पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। गवर्नमेंट स्पेंडिंग बहुत कम है अभी भी हमारे हेल्थ सेक्टर में। इसके अलावा ट्राइब्स के लिए, ट्राइब्स के डेवलपमेंट के लिए पंद्रह हजार करोड़ रुपए स्पेंड करने की बात कर रही है गवर्नमेंट। स्पेशली एक स्कीम की बात हो रही है पीएम पीवीटीजी डेवलपमेंट स्कीम। ये पीवीटीजी क्या है, पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है। ये वो ग्रुप है जो ट्राइबल ग्रुप तो है ही, वल्नरेबल तो है ही, लेकिन सबसे ज्यादा वल्नरेबल ये ग्रुप है। तो हमारे देश में लगभग इस तरह के सेवेंटी फाइव ट्राइब्स हैं जिनके लिए ये स्कीम लाई गई है, कैसे इनको डेवलप कराना है। इसी के साथ एकलव्य स्कूल जो ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए ही होते हैं, इनमें स्टूडेंट्स सॉरी टीचर्स के जो एनरोलमेंट है, टीचर्स की जो ट्रेनिंग है, टीचर्स का रिक्रूटमेंट ज़्यादा होगा। इसके साथ में ये देखो, ये एडिटोरियल्स आपके किसी काम के नहीं है, बहुत सारे एडिटोरियल्स आएंगे अभी budget को लेकर, इतना कुछ भी हमारे काम का नहीं है, इसमें अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल मत करना। सबके अलग अलग तरीके के ओपिनियन होंगे, काफ़ी पॉलिटिकल बेस्ड ओपिनियन होते हैं, तो आपको ये पॉलिटिकल ओपिनियंस में नहीं जाना है। जैसे कि मैं अभी बता रही थी ना कि अगले साल हो सकता है ज़्यादा एलोकेशन हो, ये क्या है, क्या है, एक तरह का पॉलिटिकल ओपिनियन है। तो ये पॉलिटिकल ओपिनियंस में आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, ये टाइम वेस्ट है, ओके, इतना कुछ घुसने की ज़रूरत नहीं है। हमने अब बस economic survey कवर करना है और हमको बस budget कवर करना है, जो कि हम ऑलरेडी अपने लाइव सेशन में कर चुके हैं। यहाँ पे एक बार रिवीजन करा रही थी। ओके, चलो बढ़ते हैं आगे। अब आज के मेजर मुद्दों के बारे में बात कर लेते हैं। तो देखो, पहला मुद्दा जो है that is about judicial majoritarianism justified. मुद्दा क्या है? मुद्दा ये है कि भाई देखो, ऐसा है कि आप देखते हो ना, कई सारे केसेस जाते हैं, कई सारे केसेस आते हैं हमारे सुप्रीम कोर्ट में, और ये सुप्रीम कोर्ट में जो केसेस आते हैं उसमें जब कई बार कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बैठती हैं, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस वो होती हैं जिनमें पांच या पांच से ज़्यादा जजेस होते हैं। ये पांच या पांच से ज़्यादा जजेस वाली जो बेंचेस होती हैं उसमें होता है डिसीजन बेस्ड अपॉन मेजोरिटी कि कितने जजेस क्या कह रहे हैं। कोई एक जज अगर मान लो डिसेंट करता है या वो अग्री नहीं करता बाकियों के जजमेंट से, तो उसके जजमेंट को कोई महत्व नहीं दिया जाता, बाकी मेजोरिटी के जजमेंट को सही माना जाता है। उसी के ऊपर ये क्वेश्चन खड़ा होता है, ये आर्टिकल उसी के ऊपर क्वेश्चन खड़ा करता है कि क्या जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म वाली जो चीज़ है क्या जस्टिफाइड है, क्या जजेस को भी हम ऐसे हेड काउंट करके जज, जस्टिस डिलीवर करेंगे, क्या ये सही है, क्या हो नहीं सकता कि माइनॉरिटी डिसीजन भी मेरिटोरियस हो? तो इस बारे में ये आर्टिकल है। तो देखो अभी क्या हुआ, रिसेंटली एक मेजॉरिटी जजमेंट आया सुप्रीम कोर्ट का डीमोनेटाइजेशन को लेकर। डीमोनेटाइजेशन को अभी लेकर एक जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें कहा गया कि भाई डीमोनेटाइजेशन में कुछ भी गलत नहीं है।
लेकिन एक पर्सन, एक जो जज थे हमारे जे नागरत्ना, उन्होंने बोला कि नहीं भाई ऐसा नहीं है, इसमें ये गलत है, डीमोनेटाइजेशन में आरबीआई ने जो किया है ना, सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट की बात में हाँ में हाँ मिलाई है, सिर्फ अपनी रजामंदी दी है, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट को जो करना चाहिए था वो नहीं किया। तो आरबीआई जो है, आरबीआई अपना होमवर्क नहीं कर पाई है और ये चीज़ जो थी एक माइनॉरिटी जजमेंट रह गई, क्योंकि सिर्फ एक ही जज ने ऐसा बोला, बाकी सबने बोला नहीं नहीं डीमोनेटाइजेशन में कोई दिक्कत नहीं है। तो बेसिकली ये जो माइनॉरिटी जजमेंट है इसके ऊपर हमारा ध्यान जाना चाहिए। क्वेश्चन ये है कि क्या हम सिर्फ न्यूमेरिकल मेजोरिटी के बेसिस पे जस्टिस डिलीवर कर रहे हैं, क्या ये सही है? अच्छा देखो, अब यहाँ पे जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म की बात करें तो जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म क्या है कि भाई अगर कोई भी केस है, उस केस में अगर ज़्यादा जजेस हैं, उस जजेस, उनके जजेस में कितने जजेस क्या बोल रहे हैं, अगर मेजोरिटी ऑफ द जजेस ने बोला कि एक्स जजमेंट दिया और माइनॉरिटी जजेस ने वाई जजमेंट दिया, तो कोई माइनॉरिटी जजमेंट को सुनेगा ही नहीं, मानेगा ही नहीं, कंसिडर ही नहीं करेगा, सिर्फ मेजोरिटी ने जो बोला वो सही। ये है जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म। ओके, तो क्या होता है, कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चन होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन से रिलेटेड होते हैं, या फिर कॉन्स्टिट्यूशन को आपको उसमें इंटरप्रेट करना होता है। इस तरह के जो क्वेश्चन आते हैं कोर्ट के पास, उसमें जनरली कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाई जाती है। कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस का मतलब होता है ऐसी बेंचेस जिसमें पाँच या पाँच से ज़्यादा जजेस होंगे। तो ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का प्रोविजन है ना, ये आर्टिकल 145 क्लॉज 3 से आता है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, याद रखना आर्टिकल 145 क्लॉज 3। ये जो आर्टिकल 145 क्लॉज 3 है वो बोलता है कि भाई जो ऐसे मैटर्स हैं जो नेशनल इंपॉर्टेंस के हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल इंटरप्रिटेशन के हैं, उनके लिए आपको च-, पाँच या पाँच से ज़्यादा जजेस की जरूरत होती है। ये जजेस 5 हो सकते हैं, 7 हो सकते हैं, 9 हो सकते हैं, 11 हो सकते हैं, 13 भी हो सकते हैं। ओके, और इसमें ये कहा गया है कि भाई जितने भी जजेस हों, चाहे मान लो 13 जजेस हैं, तो 13 जजेस में मान लो कि 7 जजेस एक बात कह रहे हैं और 6 जजेस एक बात कह रहे हैं, तो ये 6 जजेस का कोई महत्व नहीं है जो 7 जजेस कह रहे हैं ना, क्योंकि मेजोरिटी ये है वही जीतेंगे। ओके, तो ये 6 जजेस, इतने सोचो ना, इतने जजेस अगर कोई बात कह रहे हैं तो कुछ तो उसमें लॉजिक होगा, लेकिन हमने उसके बारे में सोचा भी नहीं, हमने तो सीधे न्यूमेरेसी के बेसिस पे डिसाइड कर लिया कि जस्टिस क्या है। और इस जुडिशियल मेजोरिटेरियनिज्म के बारे में भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 145 क्लॉज 5 में दिया हुआ है। ओके, कि कोई भी जजमेंट जो है उसमें आप मेजोरिटी ऑफ द जजेस का देखोगे कि क्या जजमेंट है। लेकिन क्वेश्चन क्या खड़ा होता है, क्वेश्चन ये खड़ा होता है कि भाई जजेस, जजेस कोई पॉलिटिकल पर्सन थोड़ी है, कोई पॉलिटिशियन थोड़ी है कि जो पब्लिक के मैंडेट के हिसाब से आ रहे हैं कि पब्लिक ने जितने वोट दिए उतने वोट के हिसाब से कोई एमपी या एमएलए चुना लिया, चुन लिया। यहाँ पे बेसिकली जजेस की बात हो रही है। जजेस जो हैं अपने लॉ, अपने एक्सपर्टीज, अपने, अ, लीगल एक्सपर्टीज के लिए जाने जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे आप उनके साथ उनको वैसे ट्रीट नहीं कर सकते एमपी एमएलए जैसे कि जिसको जितने वोट मिले। ओके, और दूसरी बात यह है कि यहाँ पे बात हो रही है जस्टिस की, और जस्टिस को समझने के लिए देखो सभी के सामने, सभी जजेस, चाहे 13 जजेस की बेंच हो, सभी के सामने एक ही जैसे चीजें बोली जा रही है, एक ही जैसे लॉज रखे जा रहे हैं, एक ही जैसे फैक्ट्स और एक ही जैसे एविडेंसेस रखे जा रहे हैं, फिर ऐसा डिफरेंस कैसे आ रहा है?
दो चीजें हैं जिसमें डिफरेंस हो सकता है। पहला कि जजेस किस मेथड के थ्रू जस्टिस पे पहुंच रहे हैं, किस मेथड के थ्रू अपने जजमेंट पे पहुंच रहे हैं, और दूसरा उनके खुद के जुडिशियल हंचेस यानी कि खुद की भावनाएं क्या हैं। वो फैक्ट्स वगैरह के बारे में तो सोच रहे हैं लेकिन उसके साथ उनके खुद के इमोशंस भी उस चीज़ को, उस जजमेंट को अफेक्ट कर रहे हैं। ओके, तो ये दो चीज़ें हैं जिसके बेसिस पे डिफरेंट या फिर वेराइंग ओपिनियन हमको देखने को मिलते हैं। जैसे कि कई बार ऐसा भी हुआ है कि सेवन इज टू सिक्स का जजमेंट रहा है, सात लोग कुछ और कह रहे हैं, छह लोग कुछ और कह रहे हैं, तो जो सात लोगों ने कहा वो मान लिया जाता है। पर भाई सोचने वाली बात तो ये भी है ना कि छह जजेस अगर कुछ कह रहे हैं तो उस बात में दम तो होगा। ओके, अच्छा, इसके अलावा यहाँ पे हो सकता है बायसेस वगैरह भी हों, तो ऐसे सिचुएशन में मेरिटोरियस माइनॉरिटी, मान लो अगर ये छह जजेस सच में सही कह रहे थे तो इनकी तो कोई वैल्यू ही नहीं रही, ठीक है, इनका तो कोई मतलब ही नहीं रहा। वही चीज हुई थी adm Jabalpur versus adm Jabalpur versus Shivkant Shukla case में। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट केस है ये, 1976 का केस है। इसमें एग्जैक्टली हुआ क्या था, हमारी former prime minister ma'am Indira Gandhi ji, जिन्होंने जब इमरजेंसी लगाई तो इमरजेंसी लगाने के बाद इन्होंने क्या किया, सभी को अरेस्ट करवा दिया, जितने भी अपोजिशन लीडर्स थे सभी को अरेस्ट करा दिया। और उस टाइम पे जो प्रेसिडेंट थे उन्होंने भी ये बोल दिया कि भाई कोई भी आर्टिकल 14 या आर्टिकल 21 या आर्टिकल 32 को, आर्टिकल 14, 21 इन किसी भी आर्टिकल को एनफोर्स करने के लिए सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में नहीं जा सकता। मतलब कि आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 जो है वो आप अपना एक्सरसाइज नहीं कर सकते इमरजेंसी के दौरान। तो इस टाइम पे सभी लोग, जो सभी अपोजिशन लीडर्स जो जेल में बंद थे, हाउस अरेस्ट थे, वो लोग जाते हैं हाई कोर्ट के पास और हाई कोर्ट बोलता है कि नहीं भाई ऐसा नहीं कर सकते आप। हाई कोर्ट बोलता है कि चाहे इमरजेंसी हो कि कुछ भी हो, आप लोगों से कोर्ट का दरवाजा खटखटाने का हक थोड़ी ना छीन सकते हो। तो हाई कोर्ट ने अपोजिशन लीडर्स के फेवर में फैसला सुनाया। तब सरकार पहुंच जाती है सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट में जो जजमेंट आता है उसका नाम है adm Jabalpur versus Shivkant Shukla case. Supreme court में भी जजमेंट आता है, ये जजमेंट होता है फोर इज टू वन का जजमेंट। फोर इज टू वन का जजमेंट जो ये था, इसमें चार जजेस बोलते हैं कि हाँ भाई सही बात है कि जो लॉ है, लॉ अगर आपको हक देता है, लॉ अगर आपको फंडामेंटल राइट्स दे रहा है तो लॉ आपसे ही फंडामेंटल राइट्स छीन भी सकता है। तो सरकार सही कर रही है, अगर सरकार ने इमरजेंसी लगाई और सरकार बोल रही है कि आपको ये जो अपने आर्टिकल 21, आर्टिकल 14 को एनफोर्स करने की पावर नहीं है तो नहीं है। तो फोर जजेस ने ये बोला कि फोर जजेस ने बेसिकली गवर्नमेंट के फेवर में फैसला सुनाया। लेकिन उस टाइम पे एक जज थे जिनका नाम था hr khanna. ये hr khanna जो थे, इन्होंने पब्लिक के, इन्होंने जनता के, इन्होंने सिटीजन्स के फेवर में फैसला सुनाया। इन्होंने बोला ऐसा नहीं है, लोगों के पास, लोगों के पास जो जीने का अधिकार है, राइट टू लाइफ है, राइट टू लिबर्टी है, वो कॉन्स्टिट्यूशन के पहले से है, ऐसा नहीं कि कॉन्स्टिट्यूशन के बाद से आया है। तो आप उनसे हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में आने का हक नहीं छीन सकते।
तो hr khanna इकलौते ऐसे जज थे जो माइनॉरिटी जजमेंट जरूर दे रहे थे, बिना डरे गवर्नमेंट से इस तरह का जजमेंट जरूर दे रहे थे, लेकिन उनको इस चीज की कीमत भी भुगतनी पड़ी। hr khanna सीनियर मोस्ट जज थे, चाहते मतलब अगर प्रोसीजर से चला जाता तो वो सीजीआई होते, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते, लेकिन उनको गवर्नमेंट ने स्किप कर दिया क्योंकि उन्होंने इमरजेंसी के टाइम पे डिसेंटिंग ओपिनियन अपना दिया था। तो hr khanna जिन्होंने माइनॉरिटी जजमेंट दिया, लेकिन ये बहुत फेमस हो गए क्योंकि ये जो adm jabalpur वाला केस है ना, इसको ये माना जाता है this is this was the darkest moment on the democracy of India, ठीक है, क्योंकि आपने लोगों की नहीं सुनी, जो जजेस थे, जो सुप्रीम कोर्ट था, सुप्रीम कोर्ट का ये जो जजमेंट है उसमें समझ आता है कि डेमोक्रेसी की आपने नहीं सुनी, लोगों की नहीं सुनी, आपने गवर्नमेंट की सुनी। लेकिन उसमें सिर्फ एक जज थे hr khanna जी, जिन्होंने एक्चुअल में डेमोक्रेसी की सुनी थी और उनका जजमेंट था माइनॉरिटी जजमेंट, इसीलिए उसको कोई तवज्जो नहीं मिली, ठीक है। अच्छा, इसी के जैसा एक और केस था, सुब्बा, जस्टिस सुब्बा राव ने यहाँ पे डिसेंटिंग ओपिनियन दिया था, खड़क सिंह केस था 1962 का, जिसमें प्राइवेसी की बात हुई थी। तो उस टाइम पे किसी ने उनकी बात नहीं मानी, लेकिन बाद में 2017 में उसी प्राइवेसी जजमेंट का हम देखते हैं एग्जाम्पल के एस पुट्टास्वामी केस। तो ये चीज हमारे देश में 1962 में ही आ सकती थी, लेकिन क्योंकि वो माइनॉरिटी जजमेंट था इसीलिए उसको तवज्जो नहीं दी गई, ठीक है। अच्छा, यही चीज आप देखते हो, इसका भी एक यहाँ पे लॉजिक है कि आप देखते हो जब भी एक स्टडी ने बताया कि जब इमरजेंसी थी उस टाइम पे जुडिशियल डिसेंट बहुत कम होता था, बहुत कम जजेस होते थे जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा रहे हैं या मेजोरिटी के अगेंस्ट जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद से ज़्यादातर जुडिशियल डिसेंट देखने को मिला। ऐसे बेंचेस जहाँ पे सीजीआई है वहाँ पे आपको जुडिशियल डिसेंट कम देखने को मिलता है, जहाँ सीजीआई नहीं है वहाँ पे डिसेंट ज़्यादा देखने को मिलता है। मतलब एक पावर का, एक इन्फ्लुएंस का भी फर्क पड़ जाता है। ओके, अच्छा अभी देखो अभी क्या हो रहा है, अभी ये है कि भाई माइनॉरिटी जजमेंट हमेशा गलत नहीं होती। जैसे ये hr khanna वाला केस है, ये माना जाता है कि hr khanna ने डिसेंटिंग ओपिनियन जरूर दिया, लेकिन अब आज तक का सबसे सही डिसीजन वही था। ओके, तो बेसिकली हम ये नहीं कह सकते कि भाई कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच है, इसमें सिर्फ हम हेड काउंट करके नंबर्स निकाल लें। इस चीज के बारे में हमारी judiciary को, हमारे सिस्टम को एक्चुअल में सोचना चाहिए, क्योंकि ये एक्चुअल में बड़ा क्वेश्चन खड़ा करता है हमारे जस्टिस सिस्टम पे, जुडिशियल सिस्टम पे। ओके, तो ये था पूरा आर्टिकल। नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ बढ़ते हैं। What is government's new policy of UPI for NRIs. तो देखो जो एनआरआईज होते हैं, आपके भी कई सारे दोस्त होंगे जो यूएस, कनाडा, लंदन चले गए होंगे पढ़ाई लिखाई करने या जॉब करने। ओके, तो बेसिकली ये हो जाते हैं एनआरआईज, नॉन रेसिडेंशियल इंडियंस। अब अगर मान लो इनको अपने घर भेजना है, कुछ भी गिफ्ट भेजना है या कुछ भी करना है, तो वो यूपीआई यूज ही नहीं कर पाते, क्योंकि यूपीआई तो इंडिया में चलता है, यूनिफाइड पेमेंट है, ठीक है, ये यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है। तो बेसिकली यहाँ पे गवर्नमेंट लेकर आई है कि नहीं भाई एनआरआईज भी हमारा यूपीआई जो है वो यूज कर पाए। तो इसके लिए NPCI, national payment corporation of India, लेकर आया है इंटरनेशनल फोन नंबर्स के लिए यूपीआई। तो यूनियन कैबिनेट ने भी इसमें अपनी रजामंदी दे दी है। और बेसिकली ये जो इंटरनेशनल नंबर्स हैं दो तरह के होते हैं, एक होता है नॉन रेसिडेंशियल एक्सटर्नल अकाउंट और दूसरा होता है नॉन रेसिडेंशियल, एक होता है एनआरई, एक होता है NRO. Non residential external account is NRE और एनआरओ होता है नॉन रेसिडेंशियल ऑर्डिनरी अकाउंट।
नॉन रेसिडेंशियल एक्सटर्नल अकाउंट जो है वो क्या है, ये देखो एनआरई जो है ना वो क्या होता है, जिसमें कोई पर्सन बाहर काम कर रहा है और वो अपने देश में पैसा भेज रहा है, ठीक है। तो जो उसका बाहर, ये देखो नॉन रेसिडेंट, अ, जो है वो जब अपनी अर्निंग्स को ट्रांसफर करता है फॉरेन सॉइल से इंडिया में, तो उसके लिए एनआरई अकाउंट यूज होता है। एनआरओ अकाउंट क्या है कि कोई पर्सन बाहर रहता है लेकिन वो पैसा इंडिया से कमा रहा है, जैसे हो सकता है उसका घर हो इंडिया में और वहां से उसको रेंट आ रहा हो, तो वो जो पैसा वहां से इंडिया से उसके पास जा रहा है that is, uh, according to NRO account. Okay, तो एनआरई और एनआरओ अकाउंट है, इनको यहाँ पे एलिजिबल कर दिया गया है यूपीआई के लिए, और स्पेशली अभी 10 कंट्रीज में ये अलाउ किया गया है, Australia, Singapore, Canada, Hong Kong, Oman, Qatar, US, Saudi, UAE और यूके में, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो भी डेवलपमेंट्स होंगे इसमें एनआरआई जो है, एनआरआई अपनी पेमेंट मेथड्स यूज कर पाएगा यूपीआई वाली, और जो भी उसके घर के यूटिलिटी बिल्स हैं, जैसे घर, कुछ भी डीटीएच का बिल हो गया, मोबाइल का खर्चा हो गया, या जो भी बिल्स हैं वो वहां पे बाहर बैठे बैठे अपने बिल्स सारे भर सकता है, अपनी फैमिली के सारे बिल्स भर सकता है। तो अभी क्या हो रहा था ना, अभी ये सिस्टम अलाउड नहीं था क्योंकि हमारा जो एनपीसीआई है उसने यूपीआई इंडिया के लिए बनाया था, UPI transaction India based mobile के लिए थी, लेकिन अब इसको हम एक्सपांड कर रहे हैं। इसमें एक क्वेश्चन आता है एमडीआर का। MDR is merchant discount rate. Merchant discount rate क्या होता है कि मान लो मैं किसी शॉप पे गई और शॉपकीपर को मैंने बोला कि भैया मैं तो ना डिजिटल पेमेंट करूंगी, यूपीआई के थ्रू पेमेंट करूंगी या डिजिटल पेमेंट करूंगी जो भी, तो उस शॉपकीपर को कुछ परसेंट उसमें से कट के मिलता था, उसका 1 या 2% जितना भी पेमेंट हुआ है उसका 1 या 2% कट के मिलेगा। और ये जो पैसा है ये होता है मर्चेंट डिस्काउंट रेट, और ये पैसा जाता है किसके पास, बैंक के पास, क्योंकि उसके बीच में कई सारे इशूज होते हैं ना, पेमेंट गेटवे लगता है और ये सारी चीजें। तो अभी ये कहा जा रहा है कि इस यूपीआई में एमडीआर नहीं लगेगा। अब इसके ऊपर क्वेश्चन है कि लगना चाहिए कि नहीं लगना चाहिए। यूपीआई अभी तक काम कैसा कर रहा है, बहुत बढ़िया काम कर रहा है। देखो डीजी धन डैशबोर्ड जो है वो बताता है, मीटी का, ministry of electronics and information technology का ये डीजी धन डैशबोर्ड है। ये बोलता है कि अभी तक की जितनी भी डिजिटल पेमेंट्स हो रही हैं उसमें 50% से ज़्यादा पेमेंट्स यूपीआई के थ्रू ही हो रही है। तो this is a good thing about UPI. Okay, बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट इशू जो है हमारा, ये सारे तो देखो पॉलिटिकल न्यूज़ है इसीलिए मैंने इसको रखा नहीं, और ऑलरेडी हम budget में डिस्कस कर चुके हैं, वो वाली न्यूज़ है। ओके, देन मूविंग फॉरवर्ड, एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। देखो एक तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इंडिया और यूएस के बारे में। इंडिया और यूएस के जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं वो मिले, इन्होंने अपने स्ट्रैटेजिक टाइज में, अ, टेक्नोलॉजी प्लान्स को भी शामिल किया है। यहाँ पे initiative on critical and emerging technology ICET, ये इसके ऊपर इन्होंने डायलॉग किया है। बेसिकली आईसीईटी क्या है, आईसीईटी यानी कि initiative on critical and emerging technology. बात ये हो रही है कि जितनी भी इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं उसमें इंडिया और यूएस जो है वो कोलैबोरेट करे और साथ में आके काम करे। तो इसके लिए को प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए, को डेवलपमेंट को इंक्रीज करने के लिए दोनों कंट्रीज जो है सप्लाई चेन्स क्रिएट करने की कोशिश कर रही हैं, इकोसिस्टम को डेवलप करने की कोशिश कर रही हैं, स्टार्टअप्स के इकोसिस्टम को, और दोनों गवर्नमेंट इसमें साथ में है।
इसमें छह एरियाज होंगे जिसमें काम किया जाएगा। पहला होगा इनोवेशन इकोसिस्टम, दूसरा डिफेंस, तीसरा होगा technology cooperation and resilient semiconductors, फिर सप्लाई चेन होगी, स्पेस होगा, स्टेम टैलेंट होगा और नेक्स्ट जनरेशन टेलीकम्युनिकेशन। ये कुछ एरियाज हैं जहाँ पे हम आईसीईटी के अंतर्गत काम करेंगे, यानी कि initiative on critical and emerging technologies के ऊपर काम करने वाले हैं। क्वांटम कंप्यूटिंग हो गया, फाइव जी हो गया, फाइव, इसके अलावा जो सेमीकंडक्टर्स हैं वो हो गए, इन सभी के ऊपर काम होने वाला है। मेजरली बस यही है कि स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में हमने टेक्नोलॉजी को भी शामिल कर लिया है। क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाता है प्रीलिम्स में what is ISET related to, तो आपको समझ में आना चाहिए this is basically a partnership between India and US. India and US की पार्टनरशिप है रिगार्डिंग टेक्नोलॉजी। ओके, इसके अलावा एक और मुद्दा है vibration disturbance led to SSLV D one failure. Basically हुआ क्या, हमारे देश में पहली बार स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल ने कुछ मेडन फ्लाइट करी। मेडन फ्लाइट यानी कि अपनी पहली पहली फ्लाइट करी और इसके थ्रू हमने भेजा था अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट नंबर टू और एक और साथ में था आज़ादी सैट। इस तरह की दो इधर सैटेलाइट्स भेजी गई थी स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के थ्रू, लेकिन ये फेल हो गई, ये नहीं लाग-, लगा पाई इन सैटेलाइट्स को इनके ऑर्बिट्स में और ये फेल हो गई, ये सैटेल-, ये जो लॉन्च व्हीकल है फेल हो गया। क्यों फेल हो गया आप समझ में आया, क्योंकि इसमें वाइब्रेशन डिस्टर्बेंस हुआ था। तो बात आती है यहाँ पे एसएसएलवी की। ये एसएसएलवी क्या है? स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है ये। लॉन्च व्हीकल यानी कि बेसिकली जितने भी सैटेलाइट्स हैं या जो भी पेलोड है उसको ये स्पेस की ऑर्बिट्स में लॉन्च करने का काम करते हैं। एसएसएलवी जो है ये बेसिकली थ्री स्टेज लॉन्च व्हीकल है, जिसमें तीनों स्टेज में सॉलिड सॉलिड फ्यूल आपको देखने को मिलता है और एक लास्ट टर्मिनल स्टेज होती है जहां पे लिक्विड प्रोपेलेंट आपको देखने को मिलता है। ये जो एसएसएलवी है 500 केजी तक की जो सैटेलाइट्स है उसको 500 किलोमीटर ऊपर स्पेस में, अ, ये प्लेस कर सकती है। काफ़ी इजी होता है एसएसएलवी का हैंडलिंग क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, फ्यूल कम लगता है, हैंडलिंग काफ़ी काफ़ी फ्लेक्सिबल होती है, तो ये सारी इसमें चीज़ें हैं। एसएसएलवी के बारे में आपको पता होना चाहिए क्योंकि अभी हमने रिसेंटली इसको भेजा था जो कि ये फेल हो गई, ठीक है। तो यही था आज के न्यूज़ में सभी कुछ, ठीक है। इसके अलावा और कुछ ज़्यादा है नहीं। That was all for today. I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आई एंड दैट वाज ऑल। अगर कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो you can always connect with us. हमारी जीमेल आईडी मैं आपको बता देती हूँ, I A S sure shot at the rate Gmail dot com. इस पे आप हमसे कनेक्ट कर सकते हो। आपके कोई भी प्रॉब्लम हो ना, आप इस पे कनेक्ट कर सकते हो। दूसरी चीज़, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है I A S sure shot by Mayuri Bhagwani, उसको ज्वाइन ज़रूर कर लेना, ठीक है, क्योंकि उसी पे हम आपको सारी अपडेट्स देते हैं। So that was all, thank you for watching and have a very good day. Okay.